जेश को आजाद हुए आज 70 साल हो गए और भारत आजादी की 78 वर्सकास बश्गाट मना रहा है आज के बिन मुझे सिर्फ एक चीज मैं रस्ते में आ रहा तो जो सोच रहा था कि हम लोगों ने अपने चैनल का नाम जब रखने के बारे में सोचना शूरू किया तो हमने कभी नहीं जो जाता कि इंडिया वर्स भारत का भी कोई भी वाद इजह आ जाए अपने बारत एक्सप्रिस में लग रहा है कि अपनी अस्थापना के बाद दूसरी वर्सकार्ट मना रहा है और आज के दिन इस भारत एक्सप्रियार का भावफ होने के नाते और अपने देश का एक जिन्मदार नागरीप होने के नाते दो तिन बाते जरूर मौका है तो कहना चाहिए कहना बनता लिए एक आजादी जो हमें मिली यानि दी गई और एक आजादी वो होती है हादे जो हम स्वयम बनते हैं स्वयम का दिर्मिट होगा है और अध्याद में वेड़ों में रिसी मौनियों था है वाप आप स्वयन को निर्मित करते हैं यानि आप के व्यक्तित्व के अंदर जो संभावनाय है आप उसको तलासते हैं और एक अलग नाम, अलग तरीके से समाज में आपकी पहचान इस्थापिक होती है, तो तो सही अर्थ में वो व्यक्ति की स्वतंद्रता होती है, देश को तो दून ही लेकिन आज 29 साल के लेकर 40 साल के बीच तरीक 65 फीसदी आबादी हमारी है, लेकिन कहीं न कहीं जो व्यक्तित के निर्मान के दिशा में काम होना चाहिए हमारे देश में, वो हुआ इसी देश में सबसे ज़्यादा, सबसे बड़े पैमाने पर पूरी दुनिया ने फालो किया भारत के, लेकिन जिसको देख के, जिसको जान के पूरी दुनिया में कुछ देशों ने बहुत तरक्की की और तरक्की के दिशा में हमसे भी आगे निकल गए, लेकिन हम क्यों पीछे छोट गए, इस दिशा में जब मैं तलासता हूँ, तो इसके पीछे सिर्फ एक ही कारण है, कि करीब करीब 2000 साल पर भारत लगातार आपरण जेलता रहा और गुलाम रहा है, और गुलाम रहने के कारण हमारे DNA में, हमारे अंदर बहुत गहरे में, डर और गुलामी, ये दो चीज़ा है, जो बैठ गई, और मुठ आध्मिक कल होता है, मुठ नो तो संस अधकिकर ग्यान से होता है, इस माननवताग के क्ये तक पर चलने वाले पूरी दुनिया में जिणहोंने एक अरग मुव्तां में ग्योशक गईशवैशulty नहीं जोंने सिर्फ लुक्त के मार्ख में एक भी चीज़ग्स अधोने एक ही कामन बात को ये और उसुदंक्र क्या तो अपनी क्या आधिया है कि आ वहले तो आग्यार हची के लिए परीवार काम करते हैं अब मित्रता और सतुरता की परिभासा अगर की जाए आज के दूंग तो मैं ये कोहूंगा कि आप स्वयम के भी मित्र होते हैं, स्वयम के भी सत्र होते हैं, स्वयम के मित्र तब होते हैं, जब आप ऐसा करते हैं कि आपके करने से आपके आज पास अगल बगल परिवार, माता, पिता, पत्नी, बच्चों के जीवन में सुखाता है, और अगर आप कुछ ऐसा करते हैं, जि आपके अंदर मैत्री है और अगर आप ऐसे करने में समर्ध नहीं, तो आप यह समılझे, कि आपके अंदर मैत्री नहीं है, और कोई भी एक छोटा सत्दम, को अंतिम से ही तक पहुचा सकता है, साधों ग्या है, साधी क्या है, यह बहुत महत्तों कुण नहीं है, आप जहाज में बैठके जाना चाहते हैं तो इत्वा जल्दी पहुच जाएंगे लेकिन भौगोलिक जगहों पर पहुचना कहीं पहुचने के बराबर नहीं नहां गया यानि कि दूरी नापना एक तरीके से शरीर को एक जगह से ले जाके दूसरे जगह स्थापित कर देना ह लेकिन सही अर्थों में पहुचना उसे कहते हैं कि जिस काम को करने के लिए फरमात्मय में आपको इस दुनिया में भेजा है या जो संभावना आपके अंदर है उस पूरी संभावना को ठीक तरीके से तरास करके देश और तमाज की भलाई के लिए या जिस जगह पे हम रह एक्तिक, सामाजिक, अध्यात्मिक तीनों मतलब यही इसके बियान मैं जो स्वकंतरता मिली है वो तो 78 साल पहले इसको पाने के लिए लोगों ने संघर्ष किया और उस संघर्ष का परढ़ा मुआ कि हमें स्वकंतरता दी गई और वो अब हमारी है भारत गनराजी है उस भा प्रति समाज के प्रति या परिवार के प्रति भी जैसे का जाता है कि प्रथम इकाई परिवार है फिर समाज है फिर देश है या पहले देश है फिर समाज है फिर परिवार है अगर देश की परिवार है तो राष्ट पर्थम की भावना हमेशा फ्रीडम फाइटर्स ने भी कि जिस देस जात में जन्व लिया बलिदान उसी पर हो जाए। तो लाधिली मनुश्यता से है, जात में जातियों कों ले कर संघर्व ह्राजनेती चलता उसका ये मतलब नहीं जात मतलब मनवता से say तो आज के दिन पता नहीं क्यों मेरा थवा गला भी खराब है और गर्मी बहुत ज्यादा है तो मैं आज बिल्कुल समय नहीं दूगा आज आप लोगों के बीच मेरी स्रीमती जी डाक्टर रचना जी भी आई है पेशे से प्रोफेसर है और मेरे दोनों बच्चों को बहुत अच्छा संस्कार दिया एक्ष्ट्राक्टर एक्टिविटी में दोनों बहुत अच्छा करते हैं कर रहा है तो इन रों का मन है किस मतंता देव से की तूप गाने का तो हम भी सुनते हैं आप लोगी सुनिये